आप सब उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे गाइस और अभी बज रहे हैं सुबा के कितने गेस करिए अभी बज रहे हैं सुबा के आठ और सारा कम हो चुका है आज मैंने बनाई थी कचोड़ी नास्ते में पिछली बार भी बनाई थी जो मैं आप लोंगो के शाद शेयर नहीं कर पाई थी इस बार भी सेम चीजे होई क्या हुआ कि जल्दी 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 करना होता है तो बस उसे में प्रोब्लम हो जाती है तो पापा नास्ता करके जा चुके हैं और इनके लिए आम मुझे बनाना है तो मैंने का चलो आप लोंगो को दिखा देती हूं फटाफट से और बना भी लेती हूं और रेस्पी नहीं दिखा पाई रेस्पी कोशिश करूँगे अगले बार कि कैसे बनाती हूं मैं बाल उड़ रहे हैं कैसे बनाती हूं मुझे जल्दी शेयर करूँगे तो चलिए फटा फट से हम बना लेते हैं ठीके चले तो गाइस किचिन में मैं आ चुकी हूं और यहां पर मैं आटे को अच्छे से वो कर रही हूं ताकि यह चुटी चुटी लोईयां मैं काड सकूँ और यहां पर मैंने ओयल डाल दिया है रिफाइंड कढ़ाई में और मुझे गलती हो गई कि कढ़ाई में रिफाइंड डाल फिर फटाफट से तल लेती हूं इससे क्या होता है न कि हमारा ओयल वेस्ट नहीं होता अगर आप एक पूड़ी बेल होगे तो उसमें वेस्ट हो जाता है और साथी साथ एक चीज में और भूल गए थी सर पलो रखना जब भी मैं पूड़िया तलती हूं तो सर पे पलो रखक पर तलती न कहते हैं घर वाले की मतलब इस तरीके से रखना चाहिए तो मैं भूल गए थी और बस यही दुन में मैं थी कि हां मुझे बस फटा-फट तलना है क्योंकि यही भी चले जाएंगे दुकान को लें और मुझे इतनी बड़ी गलती हो गई जो गलती मैंने किये वह अब मत कीजिएगा और बाकि आटे को बच्चे हैं जो मैं उनको एक कटोरी में करके रख दूँगी क्योंकि अभी आइएंगे देवड जे उनके लिए भी बणाना है फ êtes बच्के खाएंगे तो उनके लिए भी बनाना है क्योंकि ठंडी हो जाती है तो अच्छी नहीं लग देखिए और उसका जो छिट्टा था वो मेरे फेस पे आके पड़ा और बाल बाल बज गई मैंने काफी जादा कंट्रोल किया अगर मैं काफी तेजी से रखती तो पूरा मेरा फेस जल जाता और मैं सच बतारी मैं कई मुझ दिखाने की लायक भी ना होती जब आपके फेस पे आप लोगों के चैरे पर पढ़ जाता है तो फिर इतनी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती थी तो पहले बार जिन्दगी में मेरे साथ ऐसा हुआ और यह मैंने गलती की है तो यह गलती आप लोगों मत कीजेगा ध्यान दीजेगा जब मैंने आगे पकड़ा तो कोई प्रॉब्ल कैसे मैं निकाल रही हूं तो चल को तो छोड़ी दिर से मैं मिलती हूं और हम लोग pięas क파 लिया है और यहाँ पर मैं कुछ product अपने मैं पैक करने जहारी थै किवी में कना इनको एक मेरका रख देती हूं और इतना ज्यादा परिशान थी कनफ्यूस ही आप देखो कभी से लगी पड़ी हुई थी ये डिबी को मैं ओपन ही नहीं कर पा रही थी जो कि मैंने इसमे नायका का कुछ प्रोड़क्ट मंगा था नायका से तो सारे ही प्रोड़क्ट को मेरे पास उतने जादा नहीं है जितने हैं जो भी हैं काफी जादा ब मिलने ही वाला है तो मैंने का इन सब को मैं इसी तरीके से करके रख दू ताकि मेरी कोई भी चीज बाकी न रहे और छोटे ना तो इन सभी को रखने के बाद मैंने सूचा कि जो मेरा मेक अप बॉक्स है साधी वाला उसमें भी कुछ प्रोड़क्ट मैं रख देती हूं जो पड़ा था इससे पहले मैं उसे यूज कर रहे थी लेकिन वो ठीक से बन नहीं हो पा रहा था तो मैंने उसे पैक करके उपर रख दिया था लमारी के और यहां पर मैं अपने शिंगारदान का यानि की ड्रेशन टेवल का समान निकाल रही हूं जो मैं यूज नहीं करती हू क्योंकि जो है हमारा रूम वाल आरेंजमेंट हो चुका है अभी कोई कंफर्म नहीं है बट हो जाएगा तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी और जब मैं इसे ओपन कर रही थी मेरे हाथ में लग गया अज पता नहीं क्या सुबे से हो रहा मेरे साथ कुछ ना कुछ साथ में बाबू भी उठ गई थी तो उतनी जादा वच्छे से काम नहीं हो पाएगा मुझे पता है कि एक दिमाग मेरा इदर एक दिमाग उधर लगा रहेगा और यह फॉल से अभी जस्ट नहीं हो अभी मैंने से अप्लाई भी नहीं किया है और क्योंकि मेरी सारी खराब उचुकी थी धुल-दुल की बिल्कुल खराब उचुकी थी तो मैंने का चलो मंगा लेते हैं और यह पर्फ्यूम वगरा जो आनी पाया इनको मैं फिर से सी में रख दूंगी और देखूंगी कहां पर मैंने रख सकती हूँ नमान पैक करते-करते उठ गई और यह मेरी रख्षी हूई है मेकप बॉक्स की साधी की पे drifting क्या बोलते है गाउने, पिटरिया, पिटरिया, पिटरिया बोले नबाबु क्या खुआ रही हो क्या खुा रही हो, विटा, यसे खुआ जाता है, कैसे खुआ जाता है, एसे वसी लों बोल दे मुझे भी दे दो नहीं दोगी अच्छा ऐसी रखा रहे दो वर्ना गिरेगा और इन्हीं काट कर दे दो ना कि यह काट कर खाले अपने से खिला दो नहीं नहीं खाना यार क्या लग गया हाथ में नाखून में कुछ घस गया दर्द हो रहा है अभी पूरा घर मैं ऐसी हुआ पड़ा कि कि मैं सब कुछ छांट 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 ढूर लए थी आप लोगों को उतना ही दिखा पाई जितना दिखा सकती थी क्योंकि कैमरा अधर उधर करने में बहुत प्रॉब्लम हो जाती है फिर उतना फोकस भी नहीं कर पाता ठीक से तो बस इसी तरीके से हमने अपना समान रख लिया तो चलिए अभी थोड़ी देर से आप लोगों से मैं मिलती हूं ठीक है तो गैस खाना हमारा बन चुका है बाबू भी खा च सारी बाते मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूं तो मैंने का ये भी बता दू जब मैं यहां खाना बनाती हूं ना तो मेरा आधा दीमाक वहां लगा रहता है क्योंकि हमारे घर के बगल से गली जैसा मैंने आपको दिखाया था और डल लगा रहता कि कोई आना साय कहीं ब पर मैं जान भाता रही हूं यह चीज़े क्योंकि जब बच्चू अकेले होते बार बार मैं किचिन से जाक के अपना दर्वास देखती रहती थी तो दाल मैने खाली कर ली चावल भी मैंने खाली कर लिया बड़तन में सारे धुलूंगी और यह खाएंगे और मैं पापा तो वो रात में धुलूंगी जब खालेंगे सबी लूंग जब और जो जब मैं सारे समान निकालती हूँ न तो वो इधर उधर हो जाते हैं क्योंकि मेरा जल्दी जल्दी वाला काम होता है तो ये सारे डिब्बे आप देख रहे हैं सारे फैले पड़ेंगे तो इनको मैं समेट दूँगी अच्छे से पहले उपर मैं जार दूँगी यहाँ पर तखत पर फिर मैं इसको पोच्छोंगी पहले जार लूँगी और जो डब्बे वगेरे पीछे लगे हैं उनको मैं अच मैं जल्दी जल्दी काम कर लिया करूं फिर मेरा दिमा कादा उधर लगा रहता है तो बस यहां गैस के पास मैं जाड़ू मार रही हूं जाड़ू मारने के बाद मैं इसको अच्छे से पोच लूँगी ताकि जो आमने बनाया है वो गंडा हुआ वैसे डाल बनाने में तो इसको अच्छे से क्लेन कर लूँगी है यहां पर साइड में दूसरे छोटे वाले गैस पर फटाफट से सभी काम कर लेती हूं फिर आप लूँगों से आराम से मिलती हूं क्यों कि आज आज आप लूँगों से उतने अच्छे से वाते भी नहीं हो पाई है ना तो बस चलिए मिलती हूं आप लोंगों से मैं थोड़े देर से ओके तो गाइस अभी बज रहे हैं रात के नौ दस और यह दिखे आज यह जल्दी आ गए हैं और खाना खा रहा हैं रोटी बना के आई हूं सारा काम निप्ता ली हूं बरतन धुली हूं सब कुस दुली हूं वाद दुलानिया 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 ममा भी आए ममा भी दुलान बनी कर देती हूं अगर आप लोग को व्लोगिंग अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा अगर कुछ भी कमी लगी हो सुधार कुछ भी आप लोग करना चाहते हो व्लोगिंग में तो आप बता सकते हो मैं माइड नहीं लोगी और ये पसीना नहीं है मूध हुलकियाई हूँ गिला-गिला है जो अभी टपक रहा है ये देखी तो बस वही है इंड कर देती हूँ वेडियो बहुत लंबी हो चाती ही सोचती हूँ छोटी करू छोटी करूँ बस बठ होती ही नहीं और बनाया था मैंने दाल चावाल रोटी से मैंने रिस्पी आपको नहीं दिखाई जी सके आपने देखा कि कूकर खाली करके मैं ले गई हूं और बरतन माजना तो अल्रेटी मैं दिखाई चुकी हूं तो क्या दिखाती तो सभी काम हो चुका है वस थोड़ा सा रेष्ट करू फिर बतक पाप आंगे और आम कि खाने वाले करें आरें दिखा दो आपको खाना तो आज आईए बुला रहा है साथ किस Patient की जी को तो बस आपके जीजु आप लोगों को बुला रहे हैं आप खाने के लिए खाना खाने के लिए नहीं वीडियो का इंड यहीं करती हूं मिलती हूं अच्छे से वीडियो के साथ ओके बाबाई